जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं india post office gds भर्ती 2024 के रिजल्ट के बारे में और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में। देखिए दोस्तों, आप सभी को पता है india post office gds के रिजल्ट आने के बाद आपका जो नेक्स्ट प्रोसेस है वह डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, यानी कि डीवी आपका कंडक्ट होगा। और रिजल्ट आने के बाद दोस्तों डीवी के लिए ज़्यादा समय नहीं दिया जाता है। प्रीवियस ईयर की बात करें तो प्रीवियस ईयर में 6 सितंबर को रिजल्ट आया था और इसके अलावा दोस्तों जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वह आपका 16 सितंबर से शुरू हो गया था, यानी कि मात्र 10 दिन के बाद जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस है वह शुरू हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे डीवी के समय यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट जो है आपसे मांगे जाएंगे आज की इस वीडियो में जानेंगे। इसके अलावा दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर स्टूडेंट को डाउट है कि कास्ट सर्टिफिकेट जो है कौन से फॉर्मेट में बनवाना है, यानी कि कौन से फॉर्मेट का कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। दोस्तों अगर अभी तक आपने डॉक्यूमेंट के बारे में आपको नहीं पता है कि कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट इसमें लगता है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद ज़्यादा समय आपको नहीं मिलेगा और जो टाइम और डेट दिया रहेगा उस समय अगर आप सभी अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवाते हैं तो फिर दोस्तों आपको जो है, अ, रिजेक्ट कर दिया जाएगा, यानी कि सिलेक्शन होने के बाद भी आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो इसलिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय डॉक्यूमेंट कौन-कौन से मांगा जाएगा उसके बारे में इस वीडियो में जानेंगे। इसके अलावा दोस्तों रिजल्ट आप सभी को पता है कि रिजल्ट दोस्तों आज भी आपका जारी हो सकता है या कल जारी हो सकता है। देखिए दोस्तों रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट कभी भी आपका जारी हो सकता है, यानी कि हो सकता है कि आज भी रिजल्ट आपका आ जाए या एक से दो दिन बाद भी रिजल्ट आए। तो बिल्कुल रिजल्ट आपका तैयार है, कभी भी रिजल्ट जो है इसके ऑफिशियली वेबसाइट पर आपका अपलोड कर दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे डॉक्यूमेंट के बारे में जानते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा india post office gds भर्ती रिलेटेड सभी अपडेट के लिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात करें तो आप सभी जो इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है india post office gds भर्ती का, इसके 9 नंबर जो पैराग्राफ है इसमें आप सभी देखेंगे communication of selection and process of physical verification of documents. तो इसमें सबसे पहले तो आप सभी को बता दें जिस भी कैंडिडेट का जो है रिजल्ट होगा, यानी कि जी जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड होंगे वैसे कैंडिडेट को जो है दोस्तों एसएमएस और ईमेल के माध्यम से, एसएमएस और ईमेल के माध्यम से जो है आपके जो भी आप फॉर्म अप्लाई करते समय मोबाइल नंबर दिए होंगे या ईमेल दिए होंगे उस ईमेल पर जो है आपका सभी डिटेल्स सेंड, अ, जो है सेंड कर दिया जाएगा कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा और इसके अलावा दोस्तों आप शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं या नहीं। क्योंकि रिजल्ट आने के बाद दोस्तों जितने भी छात्र शॉर्ट लिस्टेड हुए रहते हैं सभी छात्रों को जो है एसएमएस और ईमेल आना जो है शुरू हो जाता है।
और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का डेट जो है उसमें मेंशन रहता है कहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होगा, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का लोकेशन क्या है वो भी आपका दिया रहता है। तो जो भी फॉर्म अप्लाई करते समय एसएमएस या ईमेल आईडी आपसे भी दिए होंगे, मोबाइल नंबर, उसे जो है आप चालू रखिएगा, क्योंकि वहीं पर आपका सभी डिटेल सेंड किया जाएगा। और यहाँ पे अगर आप सभी ये पैराग्राफ पढ़ेंगे तो इसमें यही जानकारी दिया गया है कि शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को एसएमएस और ईमेल जाएगा और कहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसका सभी डिटेल्स दिया रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपका चेक किए जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट तो आपको पता है कि टेंथ का मार्कशीट, देखिए दोस्तों टेंथ क्लास का जो है आपका मार्कशीट जो ओरिजिनल मार्कशीट है, इसके अलावा दोस्तों सर्टिफिकेट, टेंथ क्लास का मार्कशीट और सर्टिफिकेट ये जो है आपका पहले चेक किया जाएगा। और देखिए दोस्तों इस बार जो है आपका चेकिंग का जो प्रोसेस है वह हार्ड लेवल का होगा, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट टेंथ का मार्कशीट जो है फर्जी बनवाते हैं जिसमें ज़्यादा नंबर रहता है। तो इस तरह के अगर आप कैंडिडेट होंगे तो आपको सीधे बाहर कर दिया जाएगा और इसके अलावा कानूनी कार्रवाई भी आप पर होगा। तो दोस्तों टेंथ का मार्कशीट और सर्टिफिकेट आपका चेक होगा अच्छे तरीका से। इसके अलावा दोस्तों आइडेंटिटी प्रूफ, आइडेंटिटी प्रूफ में आधार कार्ड, पैन कार्ड या वोटर आईडी कार्ड, कोई भी एक आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए। आधार कार्ड तो सभी के पास होगा तो वो आप सभी दिखा देंगे, चल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट है कास्ट सर्टिफिकेट। देखिए दोस्तों इसके बारे में काफ़ी स्टूडेंट को पता नहीं है कि कास्ट सर्टिफिकेट कौन सा सही है। देखिए दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट का फॉर्मेट जो है इसके ऑफिशियली जो नोटिफिकेशन है इसमें आपका दिया गया है, जो कि सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट है। तो कास्ट सर्टिफिकेट का जो फॉर्मेट आपका इसमें दिया गया है वो आपको आगे बताएंगे। देखिए दोस्तों अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हैं या एससी एसटी कैटेगरी से हैं तो या इसके अलावा ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट जो है, जो नोटिफिकेशन में आपका सेंट्रल का फॉर्मेट दिया गया है उसी फॉर्मेट में आपको कास्ट सर्टिफिकेट बनवाना होगा। अदर कोई भी कास्ट सर्टिफिकेट होगा तो नहीं चलेगा। इसलिए दोस्तों इसके बारे में डिटेल्स में आपको बताएंगे, कास्ट सर्टिफिकेट का फॉर्मेट भी आपको दिखाएंगे और उसी कास्ट सर्टिफिकेट को जो है आपको बनवाना है उसी फॉर्मेट में। तो इसके बारे में आगे आपको बताएंगे वीडियो में। इसके अलावा पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट, तो ये पीडब्ल्यूडी जो कैंडिडेट होते हैं, दिव्यांग जो कैंडिडेट है, पीडब्ल्यूडी छात्र के लिए है, आप सभी के लिए नहीं है। इसके अलावा अगर आप ईडब्ल्यूएस से हैं तो वो सर्टिफिकेट आपको लगेगा। ट्रांसजेंडर के लिए ये सर्टिफिकेट है, आप लोगों के लिए नहीं। इसके अलावा डेट ऑफ बर्थ प्रूफ, देखिए दोस्तों अगर बर्थ सर्टिफिकेट है तो सही है, नहीं है तो भी आपका काम चल जाएगा, क्योंकि जो आपका टेंथ का मार्कशीट होता है उसमें डेट ऑफ बर्थ आपका मेंशन रहता है। तो अगर आपके पास ये है या आप इसे बनवा सकते हैं तो बना ले, क्योंकि बेहतर रहेगा, नहीं तो टेंथ के जो मार्कशीट है उससे भी आपका काम हो जाएगा। मेडिकल सर्टिफिकेट, देखिए दोस्तों कोई भी गवर्नमेंट जो हॉस्पिटल होता है वहाँ से मेडिकल सर्टिफिकेट आपको बनवाना होगा। आप कोई भी अपने एरिया में जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल आपके एरिया में या डिस्ट्रिक्ट में होगा वहाँ से जाकर मेडिकल सर्टिफिकेट जो है आप इशू करा लेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे ये जो है अरुणाचल प्रदेश के लिए दिया गया है, आप लोगों के लिए नहीं है।
तो इंपॉर्टेंट जो डॉक्यूमेंट है वह मार्कशीट है, आइडेंटिटी प्रूफ है, कास्ट सर्टिफिकेट है और इसके अलावा अगर आप ई डब्ल्यू एस है तो इसका सर्टिफिकेट लगेगा, बाकी पी डब्ल्यू डी ट्रांसजेंडर ये तो जो है उसके लिए है। तो ये यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में जानते हैं कि कास्ट सर्टिफिकेट दोस्तों कौन सा आपको चाहिए फॉर्मेट में। तो चलिए इसके नोटिफिकेशन में ही आप सभी नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे और कास्ट सर्टिफिकेट का फॉर्मेट आपको हम दिखा देते हैं और इसी फॉर्मेट का आप सभी जो है प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा और इसे फिल करके आपका जो ब्लॉक है जहां पे आपका कास्ट सर्टिफिकेट बनता है वहां पे आपको जाना होगा और वहां से आपको बनाना होगा। देखिए दोस्तों एनेक्सर फाइव नोटिफिकेशन के अंतर्गत एनेक्सर फाइव आप सभी देखेंगे एस सी एस टी का जो सर्टिफिकेट है format of S C S T certificate, तो जो भी category S C S T category से जो भी छात्र है उसका फॉर्मेट आप देखेंगे, ये फॉर्मेट है, इसी फॉर्मेट को यहाँ पर देखेंगे एक पेज और ये दो पेज, दो पेज का है। तो ये जो दोनों पेज है इस फॉर्मेट को दोस्तों आपको बनवाना होगा। और इसमें साइन की बात करें तो district magistrate, additional district magistrate या कलेक्टर या डिप्टी कमिश्नर, यहाँ पे नाम दिया गया है, इसमें से किसी भी का जो है आपका साइन होना चाहिए। Revenue officer not below the rank of tehsildar, तो यहाँ पे आप देखेंगे तहसीलदार रैंक के नीचे का जो है वो आपका नहीं होना चाहिए। यहाँ पे सभी का नाम दिया गया है। आपके लिए बेहतर रहेगा कि जो डिस्ट्रिक्ट लेवल का बनता है, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल का आपका बनता है उसे जो है आपको बनवाना होगा। तो ये फॉर्मेट जो एस सी एस टी का है, S C S T category के लिए, इसी फॉर्मेट को प्रिंट कराकर सबसे पहले तो आपको जो है ब्लॉक लेवल पर बनवाना होगा, जो कि रेवेन्यू ऑफिसर बनाता है। इसके बाद दोस्तों S D O level, sub divisional जो ऑफिसर होता है एस डी ओ लेवल का, वो आपको बनवाना होगा। उसके बाद डी एम लेवल पर, तो पहले तो रेवेन्यू ऑफिसर लेवल पर बनेगा, उसके बाद एस डी ओ, उसके बाद डी एम। तो आप सभी प्रयास कीजिएगा डीएम लेवल का जो होता है वो बनवाने के लिए, नहीं तो एसडीओ लेवल और आरओ लेवल पर भी काम चल जाएगा, लेकिन बेहतर रहेगा डीएम लेवल पर, क्योंकि इसमें दिया गया है कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का साइन यहाँ पर देख सकते हैं, लिस्ट ऑफ ऑथोराइज यानी कि किसके द्वारा इशू किया गया रहेगा, तो ये काम चल जाएगा। तो उसका नाम यहाँ पे दिया गया है, सब डिविजनल ऑफिसर भी इसमें है। तो आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा, जिस तरह आप सक्षम हो उस तरह आप इसे बना सकते हैं। रेवेन्यू ऑफिसर पर भी आपका काम चल जाएगा। इसके बाद दोस्तों एनेक्सर फाइव देखेंगे, यहाँ पर देखेंगे OBC category, other backward class, OBC जो कैटेगरी से छात्र होते हैं ओबीसी कैटेगरी से, उस छात्र का फॉर्मेट एनेक्सर यहाँ पे दिया गया है। इस फॉर्मेट को दोस्तों ओबीसी जो कैटेगरी है उसे बनवाना है। यहाँ पर देख सकते हैं एनेक्सर ये है, इसी एनेक्सर को आपको प्रिंट आउट कराकर जो है बनाना होगा ओबीसी कैटेगरी के लिए। और इसके बाद दोस्तों आप सभी देखेंगे ईडब्ल्यूएस जो कैटेगरी है इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन, उसके लिए यहाँ पे दिया गया है। तो इसे आप इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन वाले जो कैंडिडेट है इसे जो है प्रिंट करा लेंगे। यहाँ पे जो एनेक्सर है इसे आप सभी प्रिंट कराएंगे।
इसके बाद दोस्तों आप सभी देखेंगे अंडरटेकिंग, तो ये तो आपको जो है जब आप जाएंगे तो इसे भी आपको फिल करना होगा। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, तो इसे बनाना नहीं है, इसमें केवल आपको जो है अपने से डिटेल्स फिल कर देना है। लेकिन दोस्तों अगर आप ई डब्ल्यू एस से हैं तो इस पेज को आप प्रिंट आउट करा लीजिएगा और उसे उसके बाद आपको जो है इसका कास्ट सर्टिफिकेट बनवाना है। अगर आप सभी ओ बी सी से हैं तो इस पेज को जो है प्रिंट आउट आपको कराना है। और इसके बाद दोस्तों आप सभी अगर यहाँ पे एस सी एस टी से हैं तो यहाँ पे जो पेज आप देख रहे हैं इसे जो है आपको प्रिंट आउट कराना है। तो दोस्तों ये जो सर्टिफिकेट का फॉर्मेट है आपको नोटिफिकेशन में देखने को मिल जाएगा और नोटिफिकेशन का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप जाकर नोटिफिकेशन डाउनलोड कीजिएगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इसमें आइएगा नीचे की तरफ और एनेक्सर फाइव ही सभी दिया गया है। यहाँ पे एनेक्सर फाइव अट्ठाईस जो पेज नंबर है वहाँ से आपको ये सर्टिफिकेट का फॉर्मेट मिल जाएगा, तो इसे आप जो है प्रिंट आउट करा लीजिएगा। और उसके बाद दोस्तों इसे आप सभी जो ब्लॉक लेवल पर रेवेन्यू ऑफिसर होता है, उसके बाद एसडीओ लेवल पर होता है, इसके अलावा डीएम लेवल पर होता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है आप बना सकते हैं। अगर प्रयास कीजिएगा कि डीएम लेवल तक बन जाए तो सही रहेगा, नहीं तो रेवेन्यू ऑफिसर लेवल का रहेगा तो भी काम चल जाएगा। तो दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट का जो डाउट था वो आपका क्लियर हो गया। अगर कोई डाउट है कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर तो आप बताइएगा। इसके अलावा दोस्तों बाकी कोई भी फॉर्मेट है तो नहीं चलेगा, क्योंकि इसके नोटिफिकेशन में दिया गया है कि जो फॉर्मेट है उसी फॉर्मेट में सर्टिफिकेट चाहिए, तो इसे आप ध्यान में रखिएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट देखिए दोस्तों कभी भी आपका जारी किया जा सकता है, क्योंकि प्रीवियस भर्ती में अभी तक आपका रिजल्ट आ गया था। प्रीवियस भर्ती में तेरह दिन के अंदर रिजल्ट आपका आ गया था, तो रिजल्ट आपका कभी भी आ सकता है और जब भी आएगा आपको हम अपडेट कर देंगे। एक से दो दिन में रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आ जाएगा, संभावना रहेगा कि आज भी रिजल्ट आपका आ जाए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।